हेलो एवरीवन, मैं नीलू सीजी से और मेरे चैनल cook with Neelu में आप सभी का स्वागत है। और आज बना रहे हैं चटपटी मसालेदार मिर्ची की सब्जी। आप इसे मिर्ची फ्राई या भरवा मिर्ची भी कह सकते हैं, आप जो चाहे इसे नाम दे सकते हैं, बहुत टेस्टी लगती है। तो जैसे आप चावल में, रोटी में अगर थोड़ा सा मिर्ची या चटनी रहता है तो बहुत अच्छा लगता है टेस्ट। तो इसीलिए आज बनाते हैं हम मिर्ची, क्योंकि वही गोभी, बंदी, टमाटर खा के अगर आप बोर हो चुके हैं तो आज हम बनाते हैं मिर्ची की चटपटी भरवा। तो देखते हैं हम इसे कैसे बनाते हैं। तो चलिए, इसको पहले मैंने पानी से अच्छे से धो लिया है। धोना भी ज़रूरी है, आप कोई भी वेजिटेबल लाते हो सबसे पहले धोना पड़ता है, लेकिन धोने के बाद इसको पोंछना भी है, नहीं तो ये जब कढ़ाई में डलेगी ना तो पूरा छिटक के आपके मुंह में ही आ जाएगी इसकी मिर्ची। तो इसीलिए थोड़ा सा इसको पोंछ भी लेंगे। आप थोड़ा देर पहले धो के रख सकते थे तो इससे पानी सूख जाता है, लेकिन मैं तुरंत धो रही हूँ ना तो इसको पोंछना पड़ेगा, नहीं तो हम तेल में डालेंगे इसको तो बहुत ज़्यादा छिटकेगा, जिससे कभी-कभी आपके मुंह में छिटक गया तो वो दाग भी बन सकता है ना मिर्ची का, इसीलिए। तो देखिए मैं इसको पहले अच्छे से पोंछ लेती हूँ। आज मैं सोची कि मैं आपको पूरा डिटेल में रेसिपी बताऊँ, तो आप पूरा स्किप मत कीजिएगा और पूरा देखिएगा वीडियो, ठीक है। देखिए, और जल्दी से मैं आपको बताती हूँ। और इसको मैं पहले काट लूँगी, बीच से हम काटते हैं इसको। अब देखिए, पहले चाकू ढूंढ रही हूँ मैं, कहाँ है, वो मिल गया। चलो अब इसे काटते हैं। <laughs> आप भी सोच रहे होंगे क्या रेसिपी बता रही हूँ। चलो अब पहले इसे काट लेते हैं। ये देखिए, बीच से काटना है क्योंकि चाकू से अच्छे से कट जाता है। आपके पास जो है, हम लोग हंसिया का भी यूज़ करते हैं, लेकिन ऐसे कटिंग वगैरह जिसको बारीक करना है उसे चाकू से अच्छा हो जाता है। तो देखिए, सबको एक एक करके मैं काट लेती हूँ। अब मैं आज आपको पूरा कटिंग दिखा रही हूँ, तो आप पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा प्लीज़। आप लोग स्किप कर देते हैं, लाइक नहीं करते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते हैं। अगर अच्छी लगती है तो करना चाहिए आपको, किसी को सपोर्ट करना आपकी, आपको भले ही ऐसे ही लगता होगा, लेकिन हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है कि हम अच्छा कर रहे हैं। अगर कोई अच्छा करता है, मैं ही नहीं, अगर आप किसी की भी वीडियो देखिए, अगर कोई अच्छी रेसिपी लगती है तो लाइक किया कीजिए। लाइक करने से आपको कोई पैसा नहीं लगता है। आप अगर वीडियो देख रहे हैं तो आप लाइक भी कर सकते हैं, सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर थोड़ा सा मिर्ची कहीं काला वाला हो गया तो उसको काट लीजिएगा। ये मैंने पहले ही दिन लिया था इसलिए थोड़ा ठीक है।
ये देखिए सब अब कटिंग हो चुका है। अब इसके लिए हम मसाला तैयार करेंगे। ये देखिए पूरा काट लेती हूँ, लगभग हो चुका है। चलो अब ये पूरा कट चुका है। अब इसके लिए हम मसाला तैयार करते हैं। ये देखिए अब मान लो पीस से पूरा कट जाता है तो भी कोई बात नहीं, इसको अच्छे से भूनना है ना क्योंकि। अब देखिए कढ़ाई में तेल डाल के मैं मिर्ची डाल दी। यहाँ पर ऐसा होता है कभी-कभी हम कैमरा चालू करते हैं और कैमरा चल रहा है सोचते हैं और वो चालू नहीं रहता। ऐसे ही मैंने यहाँ पे कढ़ाई में तेल डाल के मिर्ची डाल दी थी, सोच रही हूँ रिकॉर्ड हो रहा है और हो ही नहीं रहा था। फिर देखिए मैं आपको ऐसे ही बता देती हूँ, यहाँ पर तेल डाल के मैं मिर्ची डाली हूँ, एक दो चम्मच तेल डाल लीजिएगा, ठीक है, खाने का। अब इसको मैं अच्छे से <coughs> सॉरी अब इसको मैं अच्छे से भून लेती हूँ। थोड़ा ये कम में कर रही हूँ ना, नहीं तो सीधा जल जाएगा मिर्ची, थोड़ा पकना भी तो चाहिए, जलाना थोड़ी है हमें। तो देखिए मैं इसको भून लेती हूँ, अच्छे से फ्राई करना है इसको तेल में। पहले आप इसे ढक भी सकते हैं। देखिए मैं थोड़ा देर बाद इसको ढक दूँगी क्योंकि क्योंकि अगर हम गैस बढ़ाएंगे तो अगर फूल में थोड़ा सा इधर उधर होता है ना, इसका तेल छिटकता बहुत है, इसीलिए मैं इसको ढक देती हूँ। अब ढक सक ढक के अच्छे से पक भी जाएगा, भुन भी जाएगा। अब देखिए बस पाँच दस मिनट, फिर उसके बाद पहले हम लोग मसाला बना लेते हैं। देखिए यहाँ पर मैं सौंफ और जीरा और धनिया पाउडर डाली हूँ एक कटोरी में, और यहाँ पर मैं मेथी डाली हूँ दो चम्मच। सौंफ, जीरा, धनिया पाउडर और मेथी। अब देखिए ये सब इस इसलिए डाली हूँ क्योंकि ये खड़ी रहता है और हम इसमें खड़ी डालेंगे तो ये कहाँ अच्छा लगेगा, इसलिए पहले इसको पीस लेते हैं। आप भूनने के बाद मसाले को भून के भी पीस सकते हैं। मैं थोड़ा सा पीस के इसमें डालूँगी। देखिए मैं थोड़ा सा पीस ली हूँ इसको और इसको मैं डाल देती हूँ इसके मसाले, ठीक है, क्योंकि जीरा सौंफ ये सब खड़ी रहता है। आपके पास पीसा हुआ है तो आप पीसा हुआ डाल लीजिए, वो भी अच्छा है अगर एक साथ आप पीस के रखे हैं तो। और फिर मैं डाल देती हूँ एक दो चम्मच हल्दी, और इसको अच्छे से मिला लेती हूँ। यहाँ पर मैंने नमक भी डाला था, लेकिन मैं बताई ना कभी-कभी कैमरा बंद हो जाता है और हम सोच रहे हैं रिकॉर्ड हो रहा है। यहाँ पर मैं चाट मसाला डाल रही हूँ। आप अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं इसमें, अगर अमचूर पाउडर है तो उसे डाल लीजिए। इसे चटपटा खट्टा मीठा बहुत अच्छा लगता है। ये देखिए अब हम इसे मिला लेते हैं सबको। और इसमें दो तीन आइटम और बचे हैं, फिर ये mirchi bharva बन जाएगी। ये सब मसाले इसमें अच्छे से भुन जाएंगे। उसके बाद ये मिर्ची बन जाएगी। अब देखिए यहाँ पर मिर्ची है ये, लेकिन ये मिर्ची तीखी नहीं है, तो हम इसमें थोड़ा सा एक चम्मच मिर्ची भी डाल देते हैं, लाल मिर्ची, जिसके, जिससे इसका स्वाद अच्छा हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर मैं सबको मिला लेती हूँ और इसमें लास्ट में मैं डालती हूँ नींबू। नींबू डालने से इसका स्वाद और ज़्यादा बढ़ जाता है, थोड़ा खट्टापन आता है तो, क्योंकि अब इसमें सब चीज़ तो डल चुका है। अब ये नींबू डालने के बाद हम थोड़ा सा ही मिलाएंगे और गैस बंद कर देंगे। ये हमारा बन चुका है mirchi bharva. और बहुत टेस्टी लग रहा था। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। आप इसे चावल में, रोटी में, साथ में सब में खा सकते हैं। आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं। एक टाइप से ये अचार जैसा ही है। अगर आप रख स्टोर करते हैं तो इसमें नींबू ज़्यादा डालिएगा, फिर ये ख़राब नहीं होगी। देखिए पक चुका है, अब हम इसे निकाल लेते हैं।